काना की नगरी में हो रही गोधनों की दूरदशा, दाना पानी के लिए गूमती नजर आती हैं गाय, प्रशनी की नगरी यानि ब्रजशेत्र में हजारों की संख्या में हजारों निजी एवं संस्था की गोशाला तथा दो सरकारी गोशालाएं होने के बावजूत भी आज ग पसर नहीं छोड़ते मगर जमीनी हकीकत देखी जाए तो वह कुछ और ही बया करती है यह नजारा है गोवर्धन के बस स्टेंड का यहां एक महिला बोतल से पानी पी रही थी उसको देखकर एक छोटी गाय बहां आ गई तता महिला से पानी की उमीद जिताने लगी जिसको दे किरों में बस स्टेंड पर खाना खारे शद्धालों से खाना मिलने की उमीद से पहुची गाय या शद्धालों ने अपने पास रखे खाने में से गाय को कुछ खाना खिलाया यह गाय अपने दाना पानी के लिए दरदर ठोकरे खाती भी नजर आती हैं हम आपको यह भी बत पाया कि दूद देने वाली गायों को गौशाला संचालक ले जाते हैं मगर छोटे बचड़े एवं बिना दूद देने वाली गायों को रोड़ पड़ी छोड़ जाते हैं अब देखना यह है कि ब्रश शेत्र में क्या गायों की दूर दशा कभी सुधर पाएगी या फिर यह यूँ ही अपने दाना पानी के लिए दर्दट की ठोकरे खाती नजर आएंगी. इसकी समय में तो आता है नहीं रोटी को फैंक तो देता है लेकिन यह नहीं के गायों को पकड़ता है गौसाला पहुंचाता है उसके बावजूरी परकम मार्क में इतनी सारी गाय दीख रही हैं। वो अपने मतलब की गाय को लेके जा जेते हैं जो दूदार हुए है दूद देती है या फिर वो घ्याने बाली है उसको लेके जाते हैं। आज मैने खुद देखा था एक गाय पूरी गर्दन पैसे गायल की उसके खून ही खून हो रहे हैं। अब कई आदमें मुझसे भी गातन में लेकिन मेरी जेब में पैसे नहीं। तो कि हम बाबा होके काम नहीं कर पाते हैं। तो हम अमारी इच्छा तो थी कि हम लोड़ के जाएं। प्रसाद पाने ना जाएं। और इन माता की कोई ना कोई दबाई लगा। तेकि जेब से मजबूर हैं। किसलिए। वो लेके तो जाते हैं। जो काय व्याने वाली हो या दूद देने वाली वाली। किसी को लेके आते हैं।